जय श्री कृष्णा गाइस, कैसे हैं आप सब? वैसे तो लौकी की सब्ज़ी ज़्यादातर लोगों को पसंद नहीं आती है ना, बट मेरी छोटी बहन के हाथ से बनी हुई Lauki kofta curry के बारे में क्या ही बताऊँ। जब भी ये बनाती है ना, सबको ही पसंद आती है रेसिपी। तो चलो आज फिर इसके हाथ से बनी हुई जायकेदार लौकी kofta curry की रेसिपी आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो सबसे पहले ना हमें लौकी के कोफ्ते तैयार कर लेने हैं। तो यहाँ पर हमें छोटी सी लौकी लेनी है, फिर जिसे हमने कद्दूकस कर लेना है। तो इसे आपको ना फटाफट करना है क्योंकि इसका कलर है ना तुरंत चेंज हो जाता है। देखिए हमने इसे ग्रेट कर लिया है। अब इसमें हम नमक ऐड करेंगे, फिर इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। नमक मिलाने से ना इसमें से अतिरिक्त पानी है वो अलग हो जाएगा। तो इसे हमें हाथ से इस तरह से निचोड़ के लेना है। इसे अच्छी तरह से निचोड़ लेने के बाद इसे हम अलग से प्लेट में निकाल लेते हैं। अब इसमें जाएगी बारीक कटी हुई एक हरी मिर्च, मसाले जाएंगे इसमें तो पाव चम्मच इतनी हल्दी पाउडर, आधा चम्मच इसमें लाल मिर्चों का पाउडर डालेंगे, पाव चम्मच धनिया पाउडर, हल्का चटपटा सा टेस्ट आने के लिए इसमें पाव चम्मच chat masala पाउडर, आधा छोटा चम्मच इसमें जाएगा ज़ीरा पाउडर, पाव चम्मच काली मिर्च पाउडर, एक चम्मच सफ़ेद तिल डाल रही हूँ, स्वादानुसार नमक, ढेर सारी बारीक कटी हुई धनिया के पत्ते डालते हैं। इसमें हमें चावल का आटा डालना है, तो पहले हम दो चम्मच इतना डालेंगे, फिर बाकी का हम बाद में यूज़ करेंगे। और इसी के साथ हम इसमें तीन चम्मच इतना बेसन भी ऐड करते हैं। अब सारी चीज़ों को ना हमें अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। लौकी में जो मौजूदा मॉइस्चर है इसी में हमने सारी चीज़ों को अच्छी तरह से बाइंड कर लेना है। इस दरमियान आपको लगे कि मिश्रण काफ़ी नरम हुआ है, तब इसमें आप थोड़ा चावल का आटा और थोड़ा सा बेसन डाल सकते हैं। तो इसमें मैं थोड़ा सा चावल का आटा और बेसन मिला रही हूँ। चावल के आटे से काफ़ी क्रिस्पी बनते हैं। तो बस यहाँ पर मिश्रण तैयार हो चुका है। पहले हाथों को थोड़ा सा तेल लगाइएगा। अब थोड़ा सा मिश्रण लेंगे और छोटे छोटे बॉल्स बनाएंगे कुछ इस तरह से। इसे हमने फ्राई कर लेना है। तो पहले तेल को अच्छी तरह से गर्म करें, फिर एक एक करके kofta को डालेंगे इसमें। गैस की फ्लेम को हमें मध्यम आंच पर ही रखना है। इसे अच्छे से फ्राई करेंगे जब तक कि इसका कलर है वो गोल्डन कलर नहीं आ जाता है, तब तक इसे हमें फ्राई कर लेना है। तो गाइस यहाँ पर हमारी फर्स्ट बैच फ्राई हो चुकी है। तो इसी तरह से हम बचे हुए kofta को भी फ्राई कर लेते हैं। तो सारे kofta रेडी हो चुके हैं। अब तैयारी कर लेते हैं gravy बनाने की। तो यहाँ पर मैंने छः काजू लिए हैं, दो टमाटर को मैंने रफली चॉप करके लिया है, दो प्याज को मैंने लंबाई में कट करके इसे अच्छे से गोल्डन ब्राउन कलर आने तक मैंने फ्राई कर लिया है। अब मिक्सी जार लेते हैं। तो सबसे पहले हम इसमें काजू ऐड करते हैं, फिर टमाटर और जो फ्राई किए हुए प्याज है वो जाएंगे। तो हमें इसे अच्छी तरह से बारीक पीस लेना है। अब कढ़ाई लेते हैं। कढ़ाई में हमें दो चम्मच सरसों का तेल ऐड करना है। तेल को पहले अच्छे से गर्म होने देंगे, फिर इसमें जाएगा एक तेज पत्ता, एक दालचीनी का टुकड़ा और एक बड़ी इलायची। बड़ी इलायची से ना बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है इसमें। एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन और हरी मिर्च की पेस्ट डालेंगे। तो पहले इसे अच्छी तरह से कुछ दो मिनट के लिए भून लेते हैं।
अब जो हमने टमाटर और प्याज की पेस्ट बनाई थी वो इसमें ऐड करते हैं। प्याज को हमने फ्राई कर लिया था, इसके वजह से ना एक gravy काफ़ी टेस्टी बनती है। इसे अच्छे से भून लेंगे तो इसमें आपको बहुत ज़्यादा पेशेंस रखने हैं, मतलब तभी जाके जो gravy बनती है ना वो बहुत ही बढ़िया बनती है। अब इसमें हम मसाले ऐड करेंगे तो पाव चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच देगी लाल मिर्च पाउडर, पाव चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच इसमें जाएगा गरम मसाला पाउडर। थोड़ा गर्म पानी डालेंगे ताकि जो हमारे मसाले हैं ना वो भूनते वक्त जलेंगे नहीं। तो इसे अच्छी तरह से भून लेते हैं। जब तक कि हमारे मसाले भून कर ना इसमें से जो पानी है वो इवेपोरेट होकर तेल है वो सेपरेट नहीं होता है, तब तक इसे हमें भून लेना है। आप देख सकते हैं इसका कलर कितना गजब का लग रहा है। तो इसका जो तीखापन है ना उसे हमें बैलेंस करने के लिए इसमें हम आधा कप इतनी दही ऐड करेंगे। तो पहले दही को अच्छे से फेंट ले, फिर इसमें ऐड करें। तो दही मिलाने के बाद ना आपको इसे कंटिन्यू स्टर करना है, नहीं तो क्या होता है दही फटने के चांसेस रहते हैं। दही को भी अच्छे से हमें पका लेना है। तो इसे हम कुछ पाँच से सात मिनट के लिए अच्छी तरह से भून लेते हैं। देखिए हमारे मसाले हैं वो अच्छे से भून चुके हैं। अब इसमें एक हरी मिर्च डाल रही हूँ और अपनी ज़रूरत के अनुसार इसमें आप गर्म पानी डाल सकते हैं। तो यहाँ पर मैं एक कप इतना पानी डाल रही हूँ। यहाँ पर हमें गैस की जो फ्लेम है ना उसे आपको तेज़ आंच पर करना है, क्योंकि हमें इसमें एक उबाल आने देना है। इसमें स्वादानुसार नमक ऐड करते हैं। अब इसमें हम लौकी के जो बॉल्स बनाए यानी कि kofta है वो ऐड करते हैं और इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। तो इसके ऊपर हमें ढक्कन रखना है और कुछ नौ से दस मिनट के लिए इसे पकाएंगे। सो थोड़ी देर के बाद चेक करते हैं। गाइस गज़ब की खुशबू आ रही है इसमें से। तो इसके ऊपर हम बारीक कटे हुए धनिया के पत्ते डालेंगे और चूल्हे को करेंगे बंद। गर्मा-गर्म चावल के साथ या फिर रोटी के साथ इस kofta curry को एंजॉय करते हैं। तो गाइस आपको हमारी ये रेसिपी अच्छी लगी हो ना तो इसे ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। फिर मिलती हूँ और एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए आप घर का खाइएगा और अपना ख्याल रखिए।